हलो एर्वन वेलकम टू सिविल पंडा दोस्तों मेरा नाम है दीपक और आज के इस वीडियो में मैं आप से डिसकस करूंगा पद्म आवार्ट्स के बारे में तो चलिए बिना किसी देरी के आज का ये इंट्रेस्टिक वीडियो हम शुरू करते हैं देखिए भारत रतन है देश का हाइस्ट सिविलियन ओडर और उसी के बाद आते हैं पद्म आवार्ट्स सेकेंड हाइस्ट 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 है पद्म भूशन और फोर्त हाइस्ट है पद्म श्री आवार्ट्स यानि कि सबसे पहले हो गया भारत रतन द उस वक्त पद्म विभूशन के अलावा पद्म भूशन और पद्म श्री अवार्ड नहीं थे तो फिर उस वक्त क्या हुआ करते थे दोस्तों उस वक्त वर्ग होते थे पहला वर्ग दूसरा वर्ग तीसरा वर्ग और इसको चेंज किया गया 1955 में जी हां आठ जनवरी 1955 के हैं और कौन देता है ना decide कौन करता है तो चलिए मैं आपको बता देता हूं कि यह अवाड दिये जाते हैं और recommendation of committee और उस committee को बनाते हैं हमारे देश के प्राइम minister अब देखिए जानते हैं कि यह जो अवाड है यह क्यों दिये जाते हैं किस फिल्ड में दिये जाते हैं कौन कौन सी ऐसी category से तो various फिल्ड है आपको पता होगा अगर आपने sports में कुछ अच्छी उपलब्दी हासिल की है या आपने science या technology में कुछ बड़ा किया है आपने trade industry, tourism, medicines, literature, art, civil services, sports या और भी other various फिल्ड में अगर कोई सी अच्छी उपलब्दी हासिल की है तो मिल सकता है आपको यह अवर्ड देखिए लेकिन यहाँ पर एक exception भी है exception क्या है देखिए कल को अगर आप बनते हैं IES या फिर मैं कहूं कि civil servant आप एक बनते हैं एक officer under government of India तो जब तक आप service में रहोगे तब तक आपको यह अवर्ड नहीं मिल सकता अगर आप civil services में रहते हुए civil servant रहते हुए कोई सा अच्छा काम करते हो समाज के लिए देश के लिए government को यह लगता है कि आपने अच्छा काम किया है आपको अवार्ड से जो है कि नवाजा जाना चाहिए तो आपको during service यह अवार्ड नहीं मिल सकता है लेकिन हाँ जब आप retire हो जाओगे तो उसके बाद में यह अवार्ड आपको मिल सकता है अच्छा इसमें भी एक exception है exception क्या है अगर मान लोग कोई scientist है या फिर कोई doctor है और उन्होंने उनकी service में रहते हुए कोई सी अच्छी उपलब्दी हासिल की है तो उनको during service भी मिल सकता है यह अवार्ड लेकिन civil servant को during service यह अवार्ड नहीं मिल सकता है तो आपको ध्यान यह रखना है कि scientist और doctor को यह अवा कियों को यह मिलता है retirement के बाद में चलिए नाव अब हम देखते हैं कि इस साल president of India ने total 119 119 पदम अवार्ड दिये हैं जिन में से 7 है पदम विभूशन, 10 है पदम भूशन और 102 है पदम श्री अवार्ड तो एक एक करके हम समझते हैं कि किन किन लोगों को यह अवार्ड क्यो दिये गए हैं देखिए सबसे पहले हम बात करते हैं पदम विभूशन के बारे में है ना second highest civilian order of India सबसे पहले यह मिला है स्री सिंजो आबे देखिए है ना स्री जो की भारत में एक मतलब respect के तोर पर हम use करते हैं तो स्री सिंजो आबे आप जानते ही होंगे ex prime minister of Japan है ना वरत Pacific का जो concept है इसको आगे बढ़ाने में है ना इनका contribution है क्वाट को बनाने में ठीक है तो अच्छा आपको पता होगा last year 2020 में इनको प्राइमिनिस्टर मोधी के सांथ lesson of merit award भी मिला था तो इनका अच्छा खासा contribution है इसलिए इनको definitely यह deserve भी करते ही सावाट को इसलिए इनको यह award दिया गया है आपको पता होना चाहिए कि जो इंडो Pacific का concept है उसको promote करने में इनकी बहुत बड़ी भूमी का रही है तो इसलिए इनको यह award मिला है है ना इनका photo य इनको मर्नोपरांत यह award मिला है यह ना टेलिवीजन एंकर यह रहे हैं एक्टर याने की acting भी इनोंने की है और साथी साथ यह music director भी रहे याने की overall अगर में बात करूं तो cinema की field में इनका huge contribution रहा है लेकिन unfortunately last year इनका COVID-19 की वज़े से निधन हो गया है और इनको मर्नोपरांत यह award दिया गया है थर्ड वन इज डॉक्टर हैगड़े हैना बेले मुनपपा हैगड़े देखिए इनको यह award मिला है in the field of medicines यह है एक कार्डियो लोजिस्त और इन्होंने काफी help की है लोगों की इन्होंने लोगों को बताया है कि आप बिना medicine पर over dependent होकर अपनी body को कैसे fit र रहे सकते हैं तो इनका अच्छा खासा contribution है in the field of medicines इसी लिए इनको यह award दिया गया है फॉर्थ वनीच सुदर्शन साहू देखिए यह जो सुदर्शन साहू है इनको मिला है in the field of art है ना यह बिलोंग करते हैं उडिशा से अगर आपको पता हो तो इस साल उडिशा से लगबक छे लोगों को यह award पदम award जो है कि मिले हैं तो इस पर जो है कि धर्मेंदर प्रदान हमारे जो union minister है उनका ट्विट भी आया था तो उडिशा से छे लोगों को यह award मिला है चोते हैं नरेंदर सिंग का पानी देखिए इनको भी मर्नोपरांत है ना यह award मिला है और इनको यह award मिला है in the field of science and engineering देखिए आज आप जो घर पर बेटकर यह fast internet यूज़ कर पा रहे ना तो उसके पीछे कही ना कही एक बड़ा सा नाम है नरेंदर सिंग का पानी का है ना इनको the unsung hero भी कहता है he was the father of fire optics है ना उसकी खोज इनोंने ही की थी तो इसी लिए यह इ ओलाना वही उद्दिन खान इनके बारे में क्या बताऊं देखिए इंडिया में इनोंने ओर दे इयर हिंदु मुस्लिम यूनिटी की बात कहिए हिंदु मुस्लिम एकता की बात कहिए यहां तक कि राम मंदिर इसु को लेकर भी इनोंने काफी सुजाओ दिये है और साल 2001 2001 मे इनोंने इस्टेबलीज किया था सेंटर फोर पीस एंड इस्प्रिचुलिटी तो इनका अच्छा घासा कॉंट्रिबुशन रहा है देश में तो इसलिए इनके कॉंट्रिबुशन को धिया रखते हुए पदम इनको दिया गया है लास्ट वन इस श्री बीबी लाल देखिए इनको ये अवर्ड मिला है इन फिल्ड ओप आर्केलोजी ये 1968 से 1972 के बीच में डायरेक्टर जनरल भी रहे हैं आर्केलोजिकल सर्वे ओप इंडिया के और उसके बाद में इनोंने वेरियस युनेस्को की कमिटीज में भी काम किया है तो इनको इसलिए ये अवर्ड मिला है इवन जब बाबरी मजजित कोलेप्स हुई थी उसके बाद में जब आर्केलोजिकल सर्वे ओप इंडिया ने वहाँ पर जो है की सर्वे किया था तो वहाँ पर इनको कुछ एविडेंसेस मिले थे तब इनोंने कहा था कि मुझे वहाँ पर टेंपल होने के भी एविडेंसे 2021 में मिला है अब हम जानते हैं कि पद्मभूशन अवर्ड किन-किन लोगों को मिला है देखिए यहां पर दस लोगों को 2021 में पद्मभूशन अवर्ड दिया गया है मैं कुछ बड़े नाम हैं जिनको डिसकस कर लेता हूं जिसे कि श्री तरुन गोगोई इनको मर्नोपरांत यह अवर्ड मिला है कि अगर आपको पता हो अगर आप थोड़ा सा राजनिती में इंट्रेस रखते हैं तो बहुत बड़ा नाम है यह सीम रहे हैं यह लगबग 2001 से 2016 तक वहां के और यह आपको जानकर खुसी होगी कि यह कॉंगर्स पार्टी से सीम थे ना और आज सब्सक्राइब करते हैं काफी समय से सीम रहे हैं अच्छा कासा काम किया है लेकिन लास्ट इनका कोविड-19 की वज़े से देथ हो गई तो इनको पदमभूशन अवर्ड दिया गया है राम विलास पासवार्ण को यह दिया गया है आपको पता होगा एल जबी पार्टी के है यह ना इनके फोटोस आप यहां पर देख सकते हैं दस लोगों के तो इनको यह आवर्ड दिया गया है एल जबी पार्टी जो है कि फाउंड की थी इनने फाउंडर रहे हैं यह निपेंद्र मिश्रा जो रिटाइड आई एस ओफीसर है ना जो कि आज के समय में में जो अप प्रिकर ओप लोग सबा इंदोर से यह बिलॉंग करती है इनको पदम भूशन अवोर्ड मिला है नेक्स एक काल बे सती के देखिए यह बहुती बड़े शिया क्लरिक थे आपको पता होगा इसलाम में दो सेक्ट होते हैं सिया एक सुन्नी तो यह बहुती बड़े सिया क्लरि इनको भी पदम यह जो अवोर्ड है यह मिला है in the field of trade and industries है ना तो यह सारे 10 लोगे आप देख सकते हैं तो इनको पदम भूशन अवोर्ड मिला है अब देखिए पदम श्री जो अवोर्ड है यह बहुत सारे लोगों को मिला है इवन 102 एक सो दो लोगों को यह मिला है लेकिन कुछ important नाम जो आपको याद होना चाहिए तो मैं आपसे discuss कर लेता हूं कि कौन-कौन से इसे नाम है जो आपको पता होना चाहिए सबसे पहला नाम है भूरी बाई आपको पता होगा शी इस एन इंडियन भील आर्टिस्ट और बिलॉंग टू मद्द प्रदेश जाबवर ड बहुत सारे question बनते हैं तो आपको पता होना चाहिए कि भूरी बारी जो कि एक भील आर्टिस्ट है आदिवसी महिला है यह तो भील कम्यूनिटी से आती है तो इनको आवोर्ड मिला है पदमश्री आवोर्ड चलिए उसके अलावा कुछ ऐसे नाम जो कि आपने social media के माध्यम से सुने होंगे याने कि आपने टीवी पर भी देखे होंगे अभी recently में जब सोमबवार को यह वोर्ड दिये जा रहे थे तब आपने देखा होगा कि रास्त्रपती भवन के रेड कार्पेट पर नंगे पाउं चलते हुए यह लोग अवोर्ड लेने के लिए गये थे तो य अरकेला हजबा और राही बाई सोवा यह तीन ऐसे नाम हैं याने की इन्होंने साबित कर दिया कि भाया सफलता जो है की किसी भी परिस्तिती की महताज नहीं होती है ठीके ना याने कि आपको सुविदा है नहीं चाहिए आपको सिर्प करना है तो करना है वील पावर होनए चाहिए कुछ करने के लिए तुलसी गोड़ा आप जानते होंगे शी इन इन्वार्मेंटलिस्ट फ्रम करना टक हूँ एस प्लांटेड मोर देन 30,000 सेपलिंग तीस हजार से भी ज्यादा इन्होंने पोधे लगाये हैं और शी हाज बिन इन्वार्मेंटल कंजर्वेशन एक्टिविटिस्ट फॉम लास्ट शिक्स यर्ट लगबख साथ साल से सोचिए इनकी उम्र है 72 साल कपड़े के नाम पर इन्होंने सिर्फ एक कंबल जेसा कुछ लपेटा हुआ है पेर में चपले भी नहीं है लेकिन फिर भी इनको पदमश्री अवर्ड मिलाए नेक्स्ट वनी हर केला हजबबा आपने देखा होगा है ना अच्छा इसी को हम लास्ट माइल कनेक्टिविटी कह सकती है कह सकते हैं ना संत्रे बेचखर पाई पाई जोड़ी डेड़ सो रुपे मजदूरी मिलती थी मात्र लेकिन आभाओ आभाओ के कारण जिस सीखे इन्होंने देखा गरीब बच्चों को पढ़ने के लिए स्कूल नहीं है मंगलूरू में करनाटक के मंगलूरू में मात्र डेड़ सो रुपे की दिहारी करते हैं वक्त इन्होंने ये नहीं सोचा कि मैं इतना बड़ा स्कूल केसे बनाऊगा लेकिन इन्होंने इस्कूल बनाया और आज वहाँ पर बहुत सारे गरीब बच्चे सिक्षा ले रहे हैं जो जेविक खेती है उसको नई उचाई पर ले जाने काम इन्होंने किया है आपने देखा होगा इस वर्थ एक ट्रांसजेंडर मंजम्मा जोगाती जो कि करनाटक से बिलॉंग करती है इनको भी आर्ट फिल्ड में ये अवोर्ड मिला है आपने वो वीडियो देखा होगा जब ये हमारे रास्ट पती की नजर उतारती हुई दिखाई देती है तो ये थे सारे अवोर्ड आई होप दोस्तों आपको वीडियो पसंद आया होगा अगर आपको हमारे वीडियो पसंद आया है तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कीजिए शेयर कीजिए और दोस्तों के किये गए इन नंबर पर कॉंटेक्ट करके जुड़ सकते हैं हमारी बेचेस इंदोर में स्टार्ट हो गई है ओफ लाइन इंग्लिश मीडियम और हिंदी मीडियम के लिए थैंक्यू सो मच